हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं Manish स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Examzest में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो बहुत दिनों से हो रहा है कि NRA CET जो कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट है उसका जो एग्ज़ाम है वो कब तक हो सकता है और किस पोस्ट के लिए वो एलिजिबल होगा, कौन सी ग्रुप की पोस्ट होगी और कब तक आपका एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट करा लिया जाएगा। तो इस वीडियो में हम इन्हीं चीज़ों पर बात करने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा government jobs की पल पल अपडेट के लिए। तो इस वीडियो में हम स्पेशली एनआरए के बारे में बात करने वाले हैं। इसका एक ऑफिशियल नोटिस जो है वो जारी हुआ है 22 मई की डेट में, जिसके अंदर जो हमारे ओपीडी या देख सकते हैं यूनियन मिनिस्टर डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कहा है, ये नोटिस है आपका। इसके अंदर नोटिस बहुत बड़ा है ये, तो इसके अंदर मैं आपको मेन मेन चीज़ें बता देता हूँ। इन्होंने क्या कहा है कि ईयर के लास्ट में, जैसा कि इन्होंने पहले भी कहा था कि 2022 के स्टार्टिंग में हम जो है एनआरए कंडक्ट करा लेंगे, और अब बोल रहे हैं कि एंड में कंडक्ट करा लेंगे। तो अभी इसका कुछ पक्का प्रूफ नहीं है, क्योंकि पिछली बार भी जब नोटिस आया था तो उसके अंदर स्टार्टिंग में लिखा हुआ था, अब की बार इन्होंने एंड में लिख दिया है। और इसके अंदर जो मेन चीज़ है वो पोस्ट है, यानी कि कौन-कौन सी पोस्ट और कौन-कौन से डिपार्टमेंट में ये कंडक्ट कराया जाएगा। तो मैं आपको बता देता हूँ, ये ssc, आईबीपीएस और रेलवेज़, रेलवेज़ के जितने भी एग्ज़ाम होंगे उसके अंदर ये कंडक्ट कराया जाएगा और ये ग्रुप सी की पोस्ट के लिए आपका कंडक्ट कराया जाएगा। यानी कि ग्रुप सी से ऊपर अगर आपकी कोई पोस्ट है तो उसके अंदर ये कंडक्ट नहीं कराया जाएगा, ये आप ध्यान रखिएगा। नोटिस के अंदर बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई हैं कि ये क्या करेंगे, क्या रहेगा, कौन सी पोस्ट में है, कितने लैंग्वेज में ये एग्ज़ाम होगा, तो वो सब चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए। आपके लिए सिर्फ इम्पोर्टेंट ये है कि इस ईयर के लास्ट के अंदर एनआरए कंडक्ट कराने की ये बात कर रहे हैं। इस नोटिस के अंदर सिर्फ इतना बताया गया है। जो मेन चीज़ हमें जानने वाली है वो सिर्फ यही है। और railway के अंदर जो भी इसका प्रोसेस है, ssc के अंदर जो प्रोसेस रहेगा और bank के अंदर जो प्रोसेस रहेगा सिलेक्शन का आफ्टर NRA CET qualified candidate के लिए, तो वो मैं आपको बता देता हूँ। NRA cet जो NRA CET जो आपका टेस्ट होगा वो एक कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट है। इसको अगर आप क्वालिफाई कर लेते हैं तो आप सभी के जो डिपार्टमेंट मैंने पहले बताए थे तीन, उनके प्री एग्ज़ाम को देने से बच जाएंगे और यही आपका उन सब के लिए कॉमन एक प्री एग्ज़ाम हो जाएगा। उसके बाद आप बैंक का हो, ssc का हो या फिर रेलवेज़ का हो, सिर्फ टीयर टू यानी कि मेंस एग्ज़ाम ही देंगे अगर आप सीईटी क्वालिफाई कर लेते हैं तो। और सीईटी क्वालिफाई करने वाले कैंडिडेट को ही मेंस के लिए जगह मिलेगी। अगर आपने सीईटी क्वालिफाई नहीं किया है तो आपको मेंस के लिए टीयर टू के लिए ssc में, रेलवेज़ में और आईबीपीएस में फॉर्म भरने की नहीं अनुमति दी जाएगी। यानी कि जो कॉमन प्री प्री एग्ज़ाम है इन तीन डिपार्टमेंट के लिए वो अब से सीईटी होने वाला है। ये मेन रीज़न है इसको कंडक्ट कराने का। जैसे कि आपने भी देखा होगा कि उत्तर प्रदेश के अंदर भी पीईटी कराया गया था जो कि ग्रुप सी की पोस्ट के लिए एलिजिबल होगा। जैसे कि अब लेखपाल का वहाँ पे एग्ज़ाम हो रहा है तो वो पीईटी के थ्रू ही हो रहा है। तो इस तरीके से दिल्ली के अंदर, सेंट्रल के अंदर अब सीईटी होगा तो वो इस तरीके से काम करेगा। इस साल के लास्ट के अंदर हो सकता है कि इसके फॉर्म आ जाएं और ये फिल भी होने लगे। तो ये इस नोटिस में सारी चीज़ें बताई गई थी, मैंने आपको सारा नोटिस ना दिखाकर जो मेन चीज़ें थी वो बता दी हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आगे कोई नोटिस या कोई अपडेट आती है एनआरए से रिलेटेड तो मैं वीडियो बना दूंगा। आप उस वीडियो को जल्द से जल्द देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.